Hey everyone, welcome back. ये WangXian fanfiction incomplete to complete का पार्ट ट्वेंटी फोर है। प्रीवियस पार्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अब वहाँ पे चेक कर सकते हो। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। इस जन्म विंग के मरने का राज था कि उसकी बॉडी में जहाँ गोल्डन कोर होती है वहाँ पर एक डार्क एनर्जी का स्टोन क्रिएट हो रहा था, जो कि उसकी बॉडी और गोल्डन कोर को अलग करने का काम करता था। इसी की वजह से विंग की बॉडी में गोल्डन कोर डिटेक्ट कर पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम था। इससे विंग की हेल्थ और हार्ट दोनों ही अफेक्ट हो रहे थे। इसी की वजह से विंग के मुंह से ब्लड भी आता था और बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो रही थी। वांगजी विंग को बेड पर लिटाता है, उसके फोरहेड पर किस करता है। उसके बाद वो सभी से विंग का ध्यान रखने के लिए कहकर बाशन सेरन के साथ टेलीपोर्ट होकर उस पर्पल लोटस की गुफा में चला जाता है। वो पर्पल लोटस जिसकी डार्क एनर्जी दुख, दर्द, गुस्से और नफ़रत की फीलिंग के साथ बढ़ती थी, उसी की पॉजिटिव एनर्जी जो कि लव और सेक्रीफाइस से आती थी वो उसे ख़त्म कर सकती थी। विंग और वांगजी दोनों ही सेक्रीफाइस दे चुके थे। विंग ने इस जन्म वांगजी को एक्सेप्ट कर लिया था। विंग उस डील की वजह से और वांगजी उस तलवार की वजह से दोनों ही पर्पल लोटस का एक पार्ट बन चुके थे। लव एक्सेप्टेंस की वजह से वांगजी की बॉडी में पॉजिटिव एनर्जी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी और पर्पल लोटस की डार्क एनर्जी कम हो गई थी, जिससे विंग और पर्पल लोटस के बीच जो स्ट्रिंग थी वो कमज़ोर पड़ गई थी। अब वांगजी विंग को बचाने के लिए पर्पल लोटस से लड़ाई करता है ताकि वह उसे ख़त्म कर सके। इवन तो कि पर्पल लोटस थोड़ा वीक था, लेकिन इतना नहीं कि एक बार में ख़त्म किया जा सके। वो तलवार जो कि वांगजी की हड्डियों से ही बनी हुई थी, वांगजी अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी कलेक्ट करके उससे बिचिन का पार्ट बनाता है और उसी से वो उस पर्पल लोटस को ख़त्म कर डालता है। वो पर्पल लोटस हवा में इस तरह से गायब हो जाता है कि जैसे वो कभी एग्जिस्ट करता ही नहीं था। विंग की प्रीवियस लाइफ की बॉडीज़ भी बाशन सेरन ने प्रिजर्व करके रखी थी। जैसे ही पर्पल लोटस तबाह होता है, वो सारी बॉडीज़ भी धीरे-धीरे एक फॉर्म में चेंज होने लगती हैं। वो हवा में उड़कर एक पर्पल लाइटनिंग का रूप लेती हैं और वो लाइट सीधा विंग की करंट बॉडी में जाती है, जिससे अब विंग की बॉडी हील होना शुरू हो रही थी। पर्पल लोटस को ख़त्म करने के बाद वांगजी की बॉडी भी वीक हो जाती है और वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। बाओशन सेरन अब वांगजी को वहाँ पर लेकर आती हैं। लैंशी चैन वांगजी को विंग के पास ही बेड पर लिटा देते हैं। यानली हंसते हुए बोलती है, फाइनली अब ये दोनों साथ आ गए हैं और आइंग भी बच गया है।
जियांग चेंग बोलते हैं हाँ उसके इक्कीस साल के होने में बस दो महीने ही रह गए थे। विंग अब ठीक है, लेकिन उसकी बॉडी अभी भी वीक है और वो बच्चे की तरह हरकतें करते हैं। वांगजी ही है जो कि अब उसका ध्यान रखता है। उसे दवाइयाँ देना, उसे खाना नहीं खाना, उसकी पूरी हेल्थ का ध्यान अब वांगजी रखता है। विंग बेड पर बैठा होता है, वांगजी भी वहीं होता है। वांगजी विंग को दवाइयाँ खिलाने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन विंग बच्चे की तरह पाउट बनाते हुए नखरे दिखाता है, लेकिन वांगजी उसे किसी भी तरह खिलाने के लिए मान जाते हैं। जब विंग दवाइयाँ खा लेता है तो वांगजी उसके गाल को सहलाते हुए बोलते हैं, गुड गुड बॉय। विंग बोलता है, मैं बॉय नहीं हूँ। वांगजी बोलता है, हाँ हाँ मुझे पता है, तुम मेरे बेबी हो। विंग बोलता है, वांगजी मैं सच में चाह रहा हूँ यार कि तुम नॉर्मल बन जाओ। वांगजी बोलते क्यों, मेरा ये रूप तुम्हें पसंद नहीं आ रहा? विंग बोलते नहीं अच्छा लग रहा है लेकिन ये कुछ। वांगजी बोलते हैं, हाँ क्या कुछ, मैं तो तुम्हें ऐसे ही बुलाऊंगा, my cheese cake, my cup cake, my darling, my dear. Wing बोलते हैं बस। और ये बोलते ही विंग अपने फेस को पिलो से कवर कर लेता है। वांगजी विंग के ऊपर आ जाता है। वांगजी बोलते हैं क्यों माय लव, तुम्हें जो कहूँ वो सब कम है। ये बोलते ही वो विंग का फेस अपनी तरफ टर्न कर लेता है। विंग को किस करने ही वाला होता है कि तभी वहाँ पे यानली के हंसने की आवाज़ें आती हैं। वो दोनों देखते हैं तो वहाँ पे यानली, जियांग चेंग, आयुएन और जिंगलिंग खड़े थे। यानली तो मुस्कुरा रही थी, लेकिन जियांग चेंग गुस्से में, क्या तुम लोग दरवाज़ा भी बंद नहीं कर सकते? विंग बोलते हैं, और तुम नॉक करके नहीं आ सकते है ना? जियांग चेंग बोलता है तुम। विंग बोलता है मैं, हाँ, most adorable person in the world, right? Wang Ji बोलते हैं बिल्कुल राइट। जियांग चेंग बोलते हैं शर्म करो, आलिंग और आयुएन भी यहाँ पर है, क्या सीखेंगे ये? विंग बोलते हैं क्या सीखेंगे क्या, लव करना, तुमसे तो ये सिर्फ ग्रम्पी होना ही सीख सकते हैं। अगर उन्होंने तुम्हारे नक्शे कदम पे चलना शुरू करा ना तो वो भी कुआरे के कुआरे ही रह जाएंगे। जियांग चेंग। जियांग चेंग गुस्से में विंग को मारने वाला होता है कि वांग जी जियांग चेंग का हाथ पकड़ के बोलता है बिल्कुल नहीं, तुम विंग को बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाओगे। जियांग चेंग अपने सर में हाथ मारते हुए बोलते हैं क्या करूँ मैं इनका, पहले एक था अब ये दोनों साथ में। विंग बस जियांग चेंग को जीभ निकाल के दिखाते हैं। जियांग चेंग बोलते हैं शिजे मैं यहाँ आया ही क्यों इस नालायक को देखने, हद है तुमसे, यहीं रहो मैं जा रहा हूँ। ये कहते ही जियांग चेंग वहाँ से चला जाता है। आयुएन और जिंगलिंग दोनों की ही यादें वापस आ चुकी थी क्योंकि रिमेम्बरिंग स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज़ कर दी गई थी। जिंगलिंग बोलता है बीबी श्याम कैसे हो तुम?
विंग बोलते क्या मतलब तुम्हें ऑल ओवर यही याद आना था? फिर उसके बाद आयन बोलता है, पर बाबा मुझे भी आपको बेबी शान बुलाना है। विंग बोलते क्या अभी ये एक कम था, अब तुम भी शुरू हो जाओ। बिल्कुल नहीं आयुन। आयुन बोलता है, बाबा पर मुझे आपको बेबी शान ही बुलाना है। विंग बोलता है, लेकिन क्यों, अब तो तुम भी बेबी नहीं रहे, तो मुझे बेबी शान क्यों? जिनलिंग बोलता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एडोरेबल है आपके फेस के अकॉर्डिंग भी। विंग बोलता है, मैं हैंडसम हूँ, ओके। आर्यन बोलते हैं, नहीं बाबा आप ब्यूटीफुल हो। विंग बोलता है, शिजे देखो ये मुझे क्या कह रहा है। यानली बोलती है, आई वैसे तुम बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल तो हो। विंग बोलता है, शिजे आप भी। फिर वो वांगजी की तरफ मुड़ता है और बोलने वाला होता है, वांगजी देखो। फिर बोलता है, तुम तो रहने ही दो। वांगजी बोलता है, भाई मुझे क्यों रहने दो, वैसे तुम बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल तो हो विंग। विंग बोलते हैं, मैंने इसीलिए कहा था तुम तो रहने दो, क्योंकि मुझे पता है तुमसे क्या आंसर मिलेगा। वांगजी बड़े मुस्कुराते हुए प्यार से बोलते हैं, ओ my beautiful wifey. Wing partner तो कहते हैं, पहले शादी कर लो बाद में कहना वाइफी। अब वांगजी और विंग दोनों की ही शादी भी हो जाती है, चीज़ें नॉर्मल हो जाती हैं। वांगजी और विंग अब दोनों साथ ही क्लास में जाते हैं। अब सभी को ये बात पता चल चुकी है कि विंग, वेउशान और यीलिंग पैट्रियार्क एक ही पर्सन था और वो करंट लाइफ का विंग ही है। ये राज बस इसलिए छुपाना चाहना था क्योंकि अगर ये विंग को उस वक्त पता चलता तो नहीं पता कि उसका रिएक्शन क्या होता और डार्क एनर्जी उसे किस तरह से कंज्यूम करती। और अदर पर्सन जो कि ईवल एनर्जी के पीछे पड़े हुए थे वो विंग को हार्म करने की कोशिश ज़रूर करते, क्योंकि उसकी बॉडी तो डार्क एनर्जी से भरी थी ना। विंग सो रहा होता है तभी उसे पहले उसके चिक्स पर फिर उसके लिप्स पर किस महसूस होती है। विंग धीरे धीरे आंखें खोलता है, मुस्कुराते हुए वांगजी की तरफ देखता है और बोलते हैं, मॉर्निंग लानजान। वांगजी बोलते हैं, गुड मॉर्निंग विंग, सॉरी मैंने तुम्हें उठा दिया, वैसे अभी केवल सात बजे हुए हैं, तुम दोबारा सो सकते हो, वैसे भी आज कोई क्लासेस नहीं है। मैं बस तुम्हें देखता देखता बोर हो गया था और ख़ुद को कंट्रोल नहीं कर पाया तुम्हें किस करने से। विंग बोलता है, क्या, और तुम मुझे कब से देख रहे थे? वांगजी बोलता है, सुबह पाँच बजे से। विंग बोलता है, रियली, तुम सुबह पाँच बजे से सिर्फ मुझे ही देखे जा रहे थे? वांगजी बोलता है, हाँ, क्योंकि ये व्यू बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल था मेरे सामने विंग, और मैं इसे खोना नहीं चाहता था, इसे अपनी आंखों में प्रिजर्व करके रखना चाहता था। वैसे तुम अभी सो जाओ। विंग भी बोलता है, हाँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थका हुआ हूँ।
वांगजी पूछता है लेकिन क्यों? विंग बोलता है नथिंग, पता नहीं, बस आई थिंक मुझे लगता है थोड़ी सी वीकनेस है बॉडी में। वांगजी बोलता है ओके अपना ध्यान रखना, लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे तुरंत बुला लेना, मुझे मीटिंग के लिए बाहर जाना है। अब विंग का ट्वेंटी फर्स्ट बर्थडे आता है। वो इक्कीस साल का होने वाला होता है। वांगजी विंग की आंखों पर हाथ रखते हुए उसे एक रूम में लाता है। रूम में अंधेरा होता है। वांगजी जैसे विंग की आंखों पे से हाथे हटाता है, वैसे ही उसकी आंखों के सामने एक ब्यूटीफुल व्यू आता है, जो कि एक रूम था और वो पूरी तरह से डेकोरेट हो रहा था। तभी उस रूम में बाकी सब आ जाते हैं और विंग को बर्थडे विश करने लगते हैं। विंग इस चीज़ से बहुत ही ज़्यादा खुश था और वो सबके साथ डांस करना चाहता था, लेकिन जैसे ही विंग डांस करने के लिए आगे बढ़ता है वो बेहोश होकर गिर पड़ता है। सभी लोग पहले डर जाते हैं। विंग को उसके रूम में ले जाया जाता है, वहाँ पे लिटाया जाता है। वेंचिंग चेक करती है। वेंचिंग बोलती है डरने की कोई बात नहीं है। यानली बोलती है लेकिन आइंग बेहोश क्यों हुआ? वेंचिंग मुस्कुराते हुए बोलते हैं कांग्रेचुलेशन लान वांग जी, विंग प्रेग्नेंट है। वांग जी बोलता है लेकिन कैसे? वेंचिंग बोलती है विंग ने मुझसे मेडिकेशंस के लिए बात कर ली थी जिनसे कि वो प्रेग्नेंट हो सके। फिर थोड़ी देर बाद विंग को भी होश आ जाता है। विंग सभी को वहाँ पर देखते हुए बोलते हैं आप सब यहाँ? यानली बोलती है हाँ तुम बेहोश हो गए थे। तभी वांग जी एक्साइटेड होते हुए विंग की तरफ आता है। दोनों के फोरहेड को मिलाते हुए तेज़ से चिल्लाते हैं वाह मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ विंग। विंग बोलते मेरे बेहोश होने पर तुम खुश हो, पागल हो गए हो क्या? वांग जी बोलते हैं नहीं तुम प्रेग्नेंट हो विंग। ये सुनते ही विंग की आंखों से तो जैसे आंसू ही आ जाते हैं। बोलते क्या सच में, सच में मैं प्रेग्नेंट हूँ और मेडिकेशंस ने वर्क कर दिया, मैं सच में हूँ? वांग जी बोलता है हाँ विंग तुम सच में हो। विंग तेज़ी से उछलते हुए वांग जी को गले लगाता है लानसा। वांग जी बोलते हैं विंग तुम प्रेग्नेंट हो और तुम एक बनी की तरह उछल जा रहे हो, आराम से बैठो, अपना ध्यान रखो और बेबी का भी। वेंचिंग बोलती है वांग जी सही कह रहा है विंग, ये बंदरों की तरह उछलना बंद कर देना और ज़रा इंसानों की तरह हरकतें कर लेना। विंग वेंचिंग की तरफ मुंह बनाते हुए देखता है। ये मोमेंट काफ़ी ज़्यादा स्पेशल था क्योंकि विंग अपने हर जन्म में इक्कीस साल का होके मारा गया था और अपने पहले जन्म में वो इक्कीस साल का था और वो उस वक्त प्रेग्नेंट था जिस वक्त उसने अपना सब कुछ खो दिया था। बट अब इस जन्म उसे उसका सब कुछ मिल गया था। वहाँ पर बादशाह सरन भी आती हैं। वो विंग की बैली पे हाथ रखते हुए बोलती हैं हर इक्कीसवीं जन्म मैं तुम्हारी बॉडी लेने आती थी, लेकिन इस इक्कीसवें जन्मदिन पर तुम्हें एक गिफ्ट मिला है। कॉन्ग्रेचुलेशन माय चाइल्ड, कॉन्ग्रेचुलेशन। अब वांग जी विंग का और भी ज़्यादा ध्यान रखने लगा था। इवन विंग कभी रात को भी वांग जी को परेशान करता तो भी वांग जी उस पर गुस्सा नहीं करता, बल्कि प्यार से उसकी सारी ख्वाहिशें पूरी करने की कोशिश करता। विंग क्लास के लिए रेडी हो रहा होता है। वांग जी पूछते तुम कहाँ जा रहे हो? विंग बोलते कहाँ जा रहा हूँ क्या? कॉलेज, यूनिवर्सिटी, पढ़ने। किस लिए जाते हैं, क्यों जाते हैं, बताओ ना ज़रा। वांग जी बोलते हैं पर तुम नहीं जाओगे। विंग बोलता है पर क्यों? वांग जी बोलता है तुम ऑनलाइन क्लास लोगे क्योंकि तुम प्रेग्नेंट हो। विंग बोलता है पर ये कौन सा रूल है, और अभी इतने मंथ नहीं हुए हैं लानजान, मैं जा सकता हूँ यूनिवर्सिटी, मैं ऑफलाइन क्लासेस ले सकता हूँ। वांग जी बोलता है नहीं। विंग बोलता है पर वांग जी। उसके बाद वांग जी विंग को ब्राइडल स्टाइल में कैरी करता है, बोलता है ओके अगर तुम चाहोगे तो मैं तुम्हें ऐसे ही ले जाऊंगा, और दूसरी बात तुम मुझसे दूर नहीं जाओगे क्योंकि मुझे तुम्हारा ध्यान रखना है। विंग बोलते हैं सीरियसली लानजान, मैं प्रेग्नेंट हूँ, डिसेबल नहीं। वांग जी बोलते हैं शांत, लेनी है ऑफलाइन क्लास या नहीं, या यहीं रह के ऑनलाइन क्लासेस लेनी है। विंग पाउट बनाता है, लेकिन वांग जी विंग को ब्राइडल स्टाइल में ही कैरी करते हुए क्लासरूम तक ले जाता है। विंग काफ़ी ज़्यादा शाय फील कर रहे होते हैं, वो अपने फेस को वांग जी की चेस्ट में छुपा लेता है, लेकिन वांग जी बस लाइक उसे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। अब मंथ्स बीत जाते हैं और विंग की ड्यू डेट भी आ जाती है। विंग एक बेबी बॉय को जन्म देता है, उसका नाम वो सब लैंशू रखते हैं। आयुन बोलता है बेबी शान, ये बेबी कितना ज़्यादा क्यूट है, मेरा प्यारा भाई। विंग बोलता है आयुन अब तो मुझे बेबी शान कहना बंद करो। पीछे से वांग जी आता है, बोलता है like son, you are like as your mother. Wing बोलता है मतलब? वांग जी बोलता है मतलब क्या, तुम भी नोटी ये भी नोटी। उसके बाद आयुन बोलता है वांग जी से थैंक्स डैड, थैंक्स शान बाबा, मुझे इतना प्यार करने के लिए। थैंक यू डैडी कि आपने मुझे इस जन्म भी एडॉप्ट कर लिया और मुझे लैंस जी का नाम दिया। वांग जी मुस्कुराते हुए लैंस जी के फोरहेड पे किस करते हुए बोलते हैं आयुन तुम हमेशा हमारे चाइल्ड थे और हमेशा हमारे ही रहोगी। उसके बाद वे चारों एक फैमिली हग करते हैं जिसमें विंग लैंशु को अपनी गोद में ले लेता है।
वांग जी बोलता है finally we are completed. Guys I know कि आपको ये fan fiction शायद बाकी fan fiction की तरह आ, मतलब बिल्कुल वैसा ना लगा हो या आपकी एक्सेप्ट एक्सपेक्टेशन वैसी ना हो, पर गाइस जिस तरह ना तो सभी की लाइफ एक जैसी होती है ना ही सभी का प्यार, तो फिर सारी स्टोरीज़ भी कैसे एक जैसी हो सकती है ना, वो भी एक डिफरेंस होंगी। जस्ट लाइक किसी का लव आसानी से उसे मिल जाता है, कोई सामने हो प्यार फिर भी उसके लिए तड़प जाता है, और किसी की कहानी शुरू होने से पहले ही सच में ख़त्म हो जाती है। ये लास्ट पार्ट था। I hope कि आपको अच्छा लगा हो। तो अगर ये आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिए। Thank you.